नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ सभी स्वस्थ होंगे। दोस्तों, आप सभी का आप ही के चैनल prachinupay में स्वागत है। अगर चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को subscribe करें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन समय समय पर आपको मिलते रहे। दोस्तों, 14 मई को ganga Saptami है। धन समृद्धि पाने के लिए ज़रूर करें ये उपाय। इस वर्ष ganga Saptami 14 मई 2024 मंगलवार को है। हिंदू धर्म में हर साल बैसाख मास के शुक्ल पक्ष की saptami तिथि को मनाई जाने वाली ganga Saptami का बहुत विशेष महत्व है। माँ ganga को मोक्ष प्रदान करने वाली माना जाता है। जन्म से लेकर मृत्यु तक सभी संस्कारों में माँ ganga के जल का उपयोग किया जाता है। वहीं ganga Saptami के दिन ganga मैया की पूजा और स्नान करने से सिद्धि, यश और मान सम्मान की प्राप्ति होती है और सभी पाप खत्म हो जाते हैं। धार्मिक मान्यता है कि इस दिन ganga पूजन करने से ग्रहों के अशुभ प्रभाव कम होते हैं। इसके अलावा ganga Saptami के दिन कुछ विशेष उपाय करने से लोगों को कई लाभ मिलते हैं। तो आइए मैं बताती हूँ कुछ उपायों के बारे में जिन्हें आप ganga Saptami के दिन करके माँ ganga की कृपा प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों, ganga स्नान करना ना हो संभव तो करें ये उपाय। ganga Saptami के पवित्र दिन पर ganga स्नान करें। अगर किसी कारणवश ganga नदी में स्नान करना संभव ना हो तो आप अपने घर पर ही नहाने के पानी में कुछ बूंदें ganga जल की मिलाकर स्नान कर सकते हैं। इस उपाय को करने से माँ ganga आपको निरोगी काया का आशीर्वाद देगी। ऐसी मान्यता है कि माँ ganga का पवित्र जल शरीर पर छिड़कने मात्र से ही कई जन्मों के पाप दूर हो जाते हैं। माँ ganga का करें स्मरण। ganga Saptami के दिन स्नान के पश्चात माँ ganga की पूजा करें। पूजा के दौरान एक कटोरी में ganga जल लें। अब उस ganga जल से भरी कटोरी के समक्ष गाय के घी का दीपक जलाकर माँ ganga का स्मरण करें और अंत में माँ ganga की आरती गाकर प्रसाद बांटें। मान्यता है कि इस उपाय को करने से आपकी समस्त मनोकामनाएं पूर्ण होंगी। अपनी श्रद्धा अनुसार दान पुण्य करें। शास्त्रों के अनुसार ganga Saptami के दिन दान पुण्य का विशेष महत्व होता है। मान्यता है कि इस दिन जो कोई भी जरूरतमंद गरीबों, असहाय और ब्राह्मणों को दान करता है उसे मोक्ष की प्राप्ति होती है। मान्यता है कि इस दिन किया गया दान कई जन्मों के पुण्य के रूप में मनुष्य को प्राप्त होता है। भगवान शिव का करें जल अभिषेक। विशाख माह शुक्ल पक्ष की saptami तिथि के दिन ganga स्वर्गलोक से भगवान शिव शंकर के जटाओं में पहुंची थी। ऐसे में इस दिन चांदी या स्टील के लोटे में ganga जल भरकर उसमें 5 बेलपत्र डाल दें और उस जल से भगवान शिव का अभिषेक करें। जल चढ़ाते समय ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करें। इस उपाय को करने से आपका सौभाग्य की प्राप्ति होगी।
पूर्व जन्म और वर्तमान समय में अज्ञानतावश हुए पापों से मुक्ति के लिए गंगा स्नान को विशेष महत्व दिया गया है। ganga Saptami के दिन गंगा स्नान करने से विशेष लाभ मिलता है। गंगा स्नान यदि संभव न हो पाए तो घर पर ही नहाते समय जल में गंगा जल मिलाकर स्नान करना चाहिए। ऐसा करने से पवित्र स्नान का फल प्राप्त होता है। इसके साथ जीवन में सुख समृद्धि प्राप्ति के लिए ganga Saptami के दिन गंगा जल में दूध अर्पित करना चाहिए और माँ गंगा के मंत्रों का जाप निश्चित रूप से करना चाहिए। इसके साथ कपूर का दीपक जलाकर जल में प्रवाहित करना चाहिए। माना जाता है कि जो व्यक्ति मन ही मन अपनी मनोकामना दोहराते हुए यह कार्य करता है, उनकी सभी इच्छाएं पूर्ण होती हैं। ganga Saptami के दिन पूजा पाठ, स्नान, ध्यान, तप इत्यादि का विशेष महत्व है। साथ ही इस दिन दान पुण्य को भी बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है। इसलिए इस विशेष दिन पर किसी जरूरतमंद व्यक्ति अथवा गरीब ब्राह्मण को भोजन, वस्त्र या धन का दान जरूर करना चाहिए। ऐसा करने से सभी दुख दूर होते हैं और मोक्ष की प्राप्ति होती है। मोक्ष के मार्ग खुल जाते हैं। ganga Saptami पर माँ गंगा की उपासना के साथ साथ भगवान शिव की उपासना का भी विशेष महत्व है। धर्मशास्त्रों में बताया गया है कि भगवान शिव की जटाओं से ही गंगा निरंतर प्रभावित होती है। इसलिए इस विशेष दिन पर गंगा जल में बेलपत्र डालकर भगवान शिव का विधि विधान से अभिषेक करना चाहिए। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार ऐसा करने से भगवान शिव प्रसन्न होते हैं और जीवन में सुख समृद्धि आती है। सूर्योदय से पहले उठें, गंगा स्नान करें। बता दूं, गंगा स्नान को पापों का नाश करने वाला और मोक्ष की प्राप्ति का साधन माना जाता है। यदि संभव हो तो गंगा नदी में स्नान करें। नदी किनारे भगवान सूर्य, गंगा माता की पूजा अर्चना करें। गंगा माँ को फूल, फल, मिठाई और धूप दीप अर्पित कर सकते हैं। ganga Saptami के दिन किए गए पूजा अर्चना का विशेष फल मिलता है। ganga Saptami के दिन दान पुण्य करना शुभ फलदायी माना जाता है। इस दिन जरूरतमंदों को दान कर सकते हैं। ganga Saptami के दिन विधिवत पूजा करने के बाद आरती अवश्य करें। ganga Saptami के दिन गंगा स्त्रोत का पाठ करना शुभ माना जाता है। गंगा स्नान करते समय मन में शुद्ध और सकारात्मक विचार रखें। इस दिन किसी के प्रति द्वेष, ईर्ष्या या क्रोध रखते हुए स्नान न करें। ganga Saptami के दिन साबुन का प्रयोग करने से बचना चाहिए। गंगा स्नान करते समय मौन रहना या मंत्रों का जाप करना चाहिए। अपशब्द बोलने या किसी से झगड़ने से बचें। गंगा स्नान करने से पहले स्नान कर मुंह साफ कर लें, झूठे मुंह स्नान न करें। इस दिन मांस मदिरा का सेवन करने से बचना चाहिए। इस दिन दरवाजे पर किसी भी जातक को खाली हाथ न भेजें। अगर आप शादी में देरी से परेशान हैं या मनचाहा वर या लाइफ पार्टनर चाहते हैं तो ganga Saptami पर गंगा जल में पांच बेलपत्र डालकर महादेव का विधि पूर्वक जलाभिषेक करें। ऐसा करने से bholenath और माँ गंगा दोनों प्रसन्न होते हैं और आशीर्वाद देते हैं। सफलता के उपाय। ganga Saptami के दिन अगर आप जीवन में सफल होने के लिए माँ गंगा को दूध अर्पित करें और माँ गंगा के मंत्रों का जाप करें तो आपको जीवन में सफलता प्राप्त होगी। माँ गंगा की आरती कपूर का दीपक जलाकर करें।
अगर आप मोक्ष की प्राप्ति करना चाहते हैं तो ganga Saptami के दिन स्नान दान का बहुत महत्व बताया गया है। ganga Saptami के दिन अपनी श्रद्धा अनुसार जरूरतमंद लोगों को कपड़ों और ganga Saptami के दिन अपनी श्रद्धा अनुसार जरूरतमंद लोगों को कपड़ों और भोजन का दान करें।
दोस्तों ये वीडियो यहीं तक थी। मुझे उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर subscribe करें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन समय समय पर आपको मिलती रहे। मिलते हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।